Hello everyone, welcome to Study Beat. दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे क्लास टेंथ वालों के लिए साइंस का काफ़ी इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। अगर आप टेंथ का छात्र है और आगामी बोर्ड परीक्षा में शामिल होना चाहते हैं तो ये चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि कोई हम नया वीडियो लेकर आएंगे तो नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। फ्रेंड, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। क्या है, निम्नलिखित में से कौन आयनिक यौगिक है? क्या होगा? के सी एल यानी potassium chloride, option C. Next question है, बॉक्साइट निम्न में से किस धातु का अयस्क है? क्या होगा? Aluminium, option C. Next question है, लोहे का परमाणु संख्या है, यानी लोहे का एटॉमिक नंबर कितना है? छब्बीस, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जस्ता और तनु हाइड्रोलिक एच सी एल के अभिक्रिया से निम्न में से कौन सा गैस बनता है? क्या होगा? N to. Next question है, जब N A O H zinc से अभिक्रिया करके अभिक्रिया करता है तो कौन सा उत्पाद बनता है? तो क्या होगा? Option D, N A two Z N O two plus H two. Next question है, लोहा को जिंक से लेपित करने पर लेपित करने की क्रिया को कहते हैं, तो क्या कहते हैं? ऑप्शन बी, गैल्वनीकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन अधिक अभिक्रियाशील है? क्या होगा? Copper, C U. Next question है, विद्युत अपघटन में इलेक्ट्रॉन मुक्त होता है, क्या होगा? एनोड यानी plus, option A. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सा अधातु चमकीला है? क्या होगा friend? Iron, iodine, option A. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सा अधातु अधिक अभिक्रियाशील है? क्या होगा? Sodium, option B. Next question है, ऑक्सीजन परमाणु के बाह्यतम कक्षा में इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होती है? Option B six. Next question है, पीतल है, पीतल क्या है फ्रेंड? मिश्र धातु, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रोमीन अधातु की अवस्था होती है, क्या होगा? ऑप्शन सी, द्रव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे चाकू से काटा जा सकता है? क्या होगा? लिथियम यानी एल आई, उसका सिंबल होता है फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन आयनिक यौगिक है? क्या होगा? C A C L two, option C. Next question है, निम्नलिखित में से कौन उपधातु है? क्या होगा? Option D, S B. Next question है, लोहे को संक्षारित होने से बचाने के लिए उसकी सतह पर किसका लेप चढ़ाना लाभकारी होगा?
यशद लेपन द्वारा, ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब NaOH zinc से अभिक्रिया करता है तो कौन सा यौगिक बनाता है? क्या होगा friend? Option B Na two Z N O two. Next question है, सोडियम क्लोराइड के जलीय विलयन से विद्युत धारा प्रवाहित करने पर यह वियोजित होकर सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाता है, इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? क्या होगा? क्लोरोक्षार अभिक्रिया, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सक्रियता श्रेणी में सबसे ऊपर स्थित धातुओं का निष्कर्षण निम्न में से किस अभिक्रिया द्वारा करते हैं? क्या होगा? धातु के गलित क्लोराइड के विघटन द्वारा, अपघटन द्वारा, यानी ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉपर वायु में उपस्थित आर्द्रता और कार्बन डाइऑक्साइड से अभिक्रिया करता है, जिसे उसकी सतह पर का भूरा रंग समाप्त होकर उस पर हरे रंग की परत चढ़ जाती है, यह हरा रंग क्या है? क्या होगा? Copper carbonate, option C. Next question है, जिंक ऑक्साइड से, जिंक ऑक्साइड के साथ कार्बन को गर्म करने पर जिंक धातु की प्राप्ति होती है तो कार्बन क्या है? क्या होगा? ऑप्शन ए, अपचायक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्च अभिक्रियाशील धातु से शुद्ध धातु की प्राप्ति किस विधि द्वारा होती है? क्या होगा? गलित धातु के विद्युत अपघटन द्वारा, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूपट्टी में स्वतंत्र अवस्था में पाए जाने वाले धातु निम्नलिखित में से कौन है? क्या होगा? Option B A G. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सा उत्पाद लेड नाइट्रेट को गर्म करने पर प्राप्त होता है? Option B N O two. Next question है, कार्बन का कौन सा अपरूप सबसे अधिक कठोर होता है? क्या होगा? हीरा, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिनाबार को गर्म करने पर यह ऑक्साइड में परिणत हो जाता है, इसे पुनः गर्म करने पर कौन सा धातु अपचयित हो जाता है? क्या होगा? Option D H G. Next question है, धातु उष्मा और विद्युत के क्या होगा ऑप्शन उसमें? चालक होते, धातु उष्मा और विद्युत के चालक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धातु आवर्त सारणी में किस ओर स्थित होता है? क्या होगा फ्रेंड? ऑप्शन ए बाईं ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, S I G E A S और एस बी तत्व तत्व कहे जाते हैं। क्या होगा? उपधातु, ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधातुवीय आवर्त सारणी में किधर स्थित है? क्या होगा? दाईं ओर, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, T I C R M N और जर्मेनियम धातु को कहते हैं। क्या होगा? ऑप्शन बी सामरिक धातु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐसे तत्व जो इलेक्ट्रॉनों को त्याग का धनात्मक आयन बनाते हैं वह हो जाता है। क्या होगा फ्रेंड?
ऑप्शन सी, धातु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धातु द्वारा त्यागी गई इलेक्ट्रॉन की संख्या को उस धातु तत्व का क्या कहा जाता है? क्या होगा? संयोजकता, यानी ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोना का धात्विक चमक कैसा होता है? सोना का जो धात्विक चमक होता है वो, वो, वो कैसा होता है? यानी ऑप्शन सी, पीत वर्ण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चांदी के बर्तन या गहने को वायु में खुला छोड़ने पर उसके सतह पर काले धब्बे पड़ जाते हैं, वह कौन सा है? Silver sulphide, option B. Next question है, धातु से अधातु में इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण से बने यौगिक को कहते हैं, क्या कहते हैं? आयनिक यौगिक, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन अधातु है? Option A hydrogen. Next question है, हीरा का गलनांक एवं क्वथनांक होते हैं सबसे उच्च, ऑप्शन सी। उम्मीद करते हैं फ्रेंड ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।